नमस्कार दोस्तों स्वागेत है सभी का समाचार कैरी में यह वीडियो जुड़ी है आदमपुर उप्चुनाव से भाजपा ने स्रीएम और प्रदेश एद्यक्स ओम प्रकाश धनखड पर छोड़ा आदमपुर उप्चुनाव के प्रत्याशी का फैसला भाजपा कुलदीप का फैसला सीम मनोहरलाल प्रदेश एद्यक्स ओपी धनखड करेंगे संभव है कि पार्टी साथ या आठ अक्टूबर को प्रत्याशियों का नाम एलांग कर देगी पार्टी सूत्र बताते हैं कि भाजपागा शिर्ष ने त्रिकल इस उप्चुनाव में कुलदीप में ही उप्चुनाव लड़े उनका कहना है कि पार्टी जो निर्णे लेगी रहे मानने होगा भाजपा की बैठक में पार्टी के हरियाना प्रभारी विपलब देब सीम मनोहरलाल प्रदेश इद्यक्ष ओंप्रकाश धन्खड के अलावा अन्यनेता शामिल रहे इस दोरान निर्णे लिया गया कि भाजपा नवंबर के तीसरे सफता में प्रदेश सरकार के आठ साल के विकासकारियों का लेखा जोखा लेकर लोगों के बीच पहुचेगी और एक विशाल रैली करेगी आपको बता दे कि इनलो विधायक अभै सिंग चोटाला ने कहा कि आदंपुर उप्चुनाव को लेकर इनलो की परदेश करेकारणी की बैठक इसार में गुरुवार को हुई जिसमें आदंपुर उप्चुनाव के लिए पांच सदस्य एक कमेटिक अगठं किया जो अलग अलग तीन चार दिन आदंपुर हलके के गाओ गाओ जाकर लोगों से बातचित करेगी और 10 अक्टूबर को तीन से चार परतियाशों की रिपोर्ट बना कर पूर्व मुख्यमंत्री ओम प्रकास चोटाला को सोपेगी इस पर चोटाला चुनाव में इनलो उमिद्वार की गोशना करेंगे 14 अक्टूबर को उमिद्वार का नमांकन भी भरा जाएगा आप आज कल में भोशिट करेगी परतियाशी को अंग्लेस आज करेगी मंत्तन जिहां नेता परतिपक्ष एवंपूर्व सीएम उपेंदर सिंग हुड़ाक ने कहा कि कौंग्लेस पार्टी आदंपूर उप्चुनाव को लेकर तैयार है पार्टी साथ अक्टूबर को चंडीगर में बैठक करेगी इसमें पार्टी के इन नेताव की ड्यूटी लगाई जाएगी पार्टी की उप्चुनाव में जीत होगी उन्होंने कहा कि परतियाशी का चैन भी जल कर लिया जाएगा बाजपाक वादंपूर उप्चुनाव में हार का बड़ा सामना करना पड़ेगा यह कहना है पूर मुख्यमंतरी उपिंदर सिंग फुगडा का आपने आज हिसार में बुलाई वरकरों की बैठक जी हां आम आदमी पार्टी भी अब डोड में हैं आम आदमी पार्टी के हरियाना पर भारी डक्टर सुशील खुमार ने बताया कि पार्टी की पॉलिटिकल कमेर्टी में बैठक में निर्णा होगा कि आदमपूर उप चुनाव में कौन परत्याशी होगा चुनाव की तियारी के लिए परदेश के सभी वरकरों की बैठक शुकरवार को हिसार में बुलाई गई वहीं सूत्रों का कहना है कि ज़्यादातर दल एक दूसरे की परत्या आदंपुर में ऐसे हालात नहीं थे जिस करण कुल्दीप को इस्तिफा देना पड़े एसा इसलिए किया कि कुल्दीप इश्णोई अपने बेटे को राज नीती में इस्थापित करना चाहता है इन्हेलों के प्रधान महासरची अबैसिंग चुटालों ने कहा कि कॉंग्रेस वाले रोज नए-णए बियान देकर ध्रम पैदा कर रहे हैं कॉंग्रेस के पास स्थाई उमीदवार नहीं है कॉंग्रेस में दो नेताओं के नाम संभावित उमीदवार के लिए चल रहे हैं लेकिन संपत सिंग और जेपी दोनों बाहर के हैं जिस पार्टी के पास हलकी का काड़ा बन गया है सीम ओफिस में कई बार भ्रस्टा चार हो चुका है अब हैंने दिपेंदर हुड़ा द्वारा आदमपूर उप्चनाव में कॉंग्रेस की जीत का दावा करने पर पलेट वार करते हुए काहा कि दिपेंदर चिंग हुड़ा को आदमपूर हलके के बारे म जानका दितक नहीं है उसके बावजूद कॉंग्रेस आदमपूर उप्चनाव में अपनी जीत का दावा ठोक रही है जो की हवा हवाई बाते हैं